स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज के लेक्चर में वॉल्यूम सिक्स का पार्ट नंबर वन तो ये हम करना शुरू करेंगे और यहाँ पे पाँच या छः वीडियोस आपकी बनेंगी और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इन पार्ट में से बनते हैं आपके वॉल्यूम सिक्स पार्ट वन में से, तो उन सभी को इन वीडियोस में कवर करेंगे। आप इनको अच्छे से कर लेते हैं, वॉल्यूम सिक्स पार्ट वन में से कोई भी क्वेश्चन आएगा आप उसको आराम से कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आज की वीडियो का। क्वेश्चन आपके पास, in office where there are one or more assistants then who should submit a memorandum of distribution of work for approval. जिन कार्यालयों में एक या एक से अधिक सहायक होते हैं वहां किसके द्वारा कार्य वितरण का ज्ञापन अनुमोदन के लिए प्रस्तुत किया जाता है। क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि ये जो memorandum of distribution of work है इसको सबमिट कौन करता है। ये नहीं पूछा गया कि अप्रूव इसको कौन करता है, लेकिन ये पूछा गया अप्रूवल के लिए इसे सबमिट कौन करेगा, प्रस्तुत कौन करेगा। तो ऑप्शंस क्या है आपके पास, post master, superintendent, post master general या फिर हेड ऑफ ऑफिस। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा। तो ऐसे कार्यालय जहाँ पर एक या एक से अधिक सहायक होते हैं वहाँ पर पोस्ट मास्टर के द्वारा अनुमोदन के लिए कार्य वितरण का ज्ञापन प्रस्तुत किया जाता है। अब किसे किया जाता है वो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखते हैं। क्वेश्चन क्या बोला गया है, the memorandum of distribution of work is submitted to which of the following for approval. कार्य के वितरण का ज्ञापन अनुमोदन के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रस्तुत किया जाता है। ऊपर हमने क्वेश्चन किया किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, आंसर था हमारे पास पोस्ट मास्टर के द्वारा। अब क्या पूछा गया कि जो पोस्ट मास्टर कार्य वितरण का ज्ञापन प्रस्तुत करेगा किसको प्रस्तुत करेगा। ऑप्शंस क्या है आपके पास, post master, superintendent, post master general या फिर हेड ऑफ ऑफिस। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी आ जाएगा, सुपरिटेंडेंट। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये दोनों ही क्वेश्चन है कि कार्य वितरण का ज्ञापन पोस्ट मास्टर के द्वारा ऐसे कार्यालय में जहां पर एक या एक से ज़्यादा सहायक होते हैं वहां पर अनुमोदन के लिए सुपरिटेंडेंट को, अधीक्षक को प्रस्तुत किया जाता है। और क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि इशू किसके द्वारा, memorandum of distribution of work जो होता है किसके द्वारा जारी किया जाता है, ये भी पूछा जा सकता है। तो उसका आंसर भी क्या हो जाएगा, सुपरिटेंडेंट के द्वारा जारी किया जाता है। The memorandum of distribution of work bill contains which of the following. कार्य के वितरण के ज्ञापन में निम्नलिखित में से कौन सी चीजें हैं जो शामिल होनी चाहिए। ऑप्शंस क्या है आपके पास, designation of the officials employed in each branch of post master's office. Post master के कार्यालय में उसकी जितनी भी शाखाएं होती हैं उसके कार्यालय की, उनमें कार्यरत अधिकारियों के जो भी डेजिग्नेशन होंगे, जो भी पद नाम होंगे, आवर्स ऑफ their attendance, उनकी उपस्थिति के घंटे, the duties assigned to them, उनको सौंपे गए जो भी कर्तव्य रहेंगे, ऑल ऑफ द अबव या फिर उपरोक्त जितने भी हैं ये सभी। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। तो memorandum of distribution of work जब भी पोस्ट मास्टर के द्वारा सुपरिटेंडेंट को अनुमोदन के लिए प्रस्तुत किया जाएगा तो उस memorandum of distribution of work में सबसे पहले पोस्ट मास्टर के कार्यालय की शाखाओं में जितने भी अधिकारी कार्यरत होते हैं उनके डेजिग्नेशन, दूसरा उनकी आवर्स जो भी उपस्थिति के घंटे हैं वो उसमें शामिल रहेंगे और उनको क्या काम दिए गए हैं वो भी उस चीज़ में शामिल रहेगा। तो डी ऑप्शन सही आ जाएगी।
अगला क्वेश्चन आपके पास, in the case of the first class post office who can approve the memorandum of distribution of work. प्रथम श्रेणी के डाकघरों के मामले में कार्य के वितरण का ज्ञापन अनुमोदित कौन कर सकता है? तो ऑप्शंस क्या है? Post master, superintendent, post master general या फिर हेड ऑफिस। तो इसका सही आंसर आएगा आपके पास ए, पोस्ट मास्टर के द्वारा स्वयं किया जा सकता है। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जुड़ गया, ऊपर हमने किया कि पोस्ट मास्टर जो है memorandum of distribution of work प्रस्तुत करता है सुपरिटेंडेंट को ताकि सुपरिटेंडेंट के द्वारा वो जारी किया जा सके। लेकिन अगर हम बात करें प्रथम श्रेणी के जो पोस्ट ऑफिस होते हैं या डाकघर होते हैं, वहाँ पे memorandum of distribution of work को स्वयं पोस्ट मास्टर के द्वारा अनुमोदित किया जा सकता है, ऑप्शन सही आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, no change should be made in the memorandum without approval of the. तो ज्ञापन में किसके अनुमोदन के बिना कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाना चाहिए? Superintendent, first class post master, superintendent और first class post master as the case में भी, या फिर चीफ पोस्ट मास्टर जनरल। तो इसमें आपने ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जिसके द्वारा memorandum of distribution of work जारी किया जाता है उसी के द्वारा अगर इसमें आपने कोई भी चेंज करनी है तो उसके लिए आपको अप्रूवल चाहिए जिसने इसको जारी किया है उसका। अब यहाँ पे क्योंकि आपने कर लिया मेमोरेंडम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन वर्क या तो सुपरिटेंडेंट के द्वारा जारी किया जाएगा, लेकिन अगर फर्स्ट क्लास पोस्ट ऑफिस की बात करें, प्रथम श्रेणी के डाकघर की बात करें, तो वहां पे स्वयं पोस्ट मास्टर के द्वारा memorandum of distribution of work approve किया जा सकता है। अब यहाँ पे जो अप्रूव कर सकता है उसकी परमिशन के बिना आप इसमें कोई भी चेंज नहीं कर सकते हैं। तो अगर चेंज करनी है तो या तो सुपरिटेंडेंट का अप्रूवल चाहिए, अगर फर्स्ट क्लास पोस्ट ऑफिस की बात करें तो वहां पे आपको फर्स्ट क्लास पोस्ट मास्टर का अप्रूवल चाहिए। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, while preparing a memorandum of distribution of work then which of the following points should be kept in mind. तो ये सभी पॉइंट आपने बिल्कुल याद रखने हैं, बहुत बार ये पूछे भी गए हैं। कार्य वितरण का ज्ञापन तैयार करते समय किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए? The PA with duties connected with money order, SB, sub account department should not be the treasurer of the office. Important point है कि मनी ऑर्डर, एसबी या फिर उपलेखा विभाग से जुड़े कर्तव्यों वाले जो भी पीए होंगे उनको कभी भी कोषाध्यक्ष वाला काम नहीं दिया जाएगा। ठीक है, जो भी आपके मनी ऑर्डर, एसबी या सब अकाउंट डिपार्टमेंट से जुड़े हुए पीए होंगे उनको कभी भी कार्यालय का ट्रेजरर या फिर खजांची नहीं बनाया जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। अगला चलते हैं, the delivery department work should not be entrusted to the deposit assistant. वितरण विभाग जो होता है उसका काम कभी भी डिपॉजिट असिस्टेंट को नहीं सौंपा जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना। डिलीवरी डिपार्टमेंट का काम कभी भी डिपॉजिट असिस्टेंट को नहीं दिया जाएगा। The work of sub account department should not be entrusted to the mail assistant. उसके बाद उपलेखा विभाग का कार्य कभी भी डाक सहायक को नहीं सौंपा जाना चाहिए। ऑल ऑफ the above C answer इसका डी आ जाएगा। ये सभी पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल आप इनको अच्छे से याद रखेंगे कि मनी ऑर्डर एसबीआई सब अकाउंट डिपार्टमेंट से जुड़े हुए जो भी पीए होते हैं उनको कभी भी ट्रेजरर नहीं बनाया जा सकता है उस कार्यालय का। दूसरा, वितरण विभाग का काम कभी भी डिपॉजिट असिस्टेंट को नहीं सौंपा जाएगा। उसके बाद सब अकाउंट डिपार्टमेंट का काम कभी भी मेल असिस्टेंट को नहीं दिया जाता है। The work will be distributed according to which of the following. निम्नलिखित में से किसके अनुसार कार्य का वितरण किया जाता है? अकॉर्डिंग टू सुपरिटेंडेंट्स ऑर्डर, अधीक्षक के आदेशानुसार किया जाएगा। According to post master general's order, post master general के आदेश के अनुसार किया जाएगा। According to establishment of the office, कार्यालय की स्थापना के अनुसार किया जाएगा, या फिर according to orders of head of office, कार्यालय प्रमुख के आदेशानुसार किया जाएगा। तो इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा according to establishment of the office, कार्यालय की स्थापना के अनुसार कार्य वितरण का ज्ञापन जो है वो जारी किया जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कार्य डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ठीक है, जो भी काम है उसका जो वितरण किया जाएगा कैसे किया जाएगा, according to establishment of the office, कार्यालय की स्थापना के अनुसार किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, two or more assistants can be employed in the one department और the duties of two or more departments can be assigned to the same assistant. एक विभाग में दो या दो से अधिक सहायकों को नियोजित किया जा सकता है या फिर एक ही सहायक को दो या दो से अधिक विभागों के कर्तव्यों को सौंपा जा सकता है। अब यहाँ पे क्या बोला गया कि एक डिपार्टमेंट है उसमें दो या दो से अधिक सहायकों को काम पर लगाया जा सकता है। दूसरी चीज़ क्या बोली गई है, एक सहायक को दो या दो से अधिक विभागों के काम सौंपे जा सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, in double handed office the assistant who works as SB counter PA should be transferred in every. तो आपके जो डबल हैंडेड ऑफिसेज होते हैं वहां पर जो सहायक जो एसबी काउंटर पीए के रूप में काम कर रहा है उसको प्रत्येक कितने वर्ष में स्थानांतरित किया जाना चाहिए, उसकी ट्रांसफर की जानी चाहिए, तीन साल, पाँच साल, छः साल या फिर थ्री इयर्स एंड सिक्स मंथ। तो इसका सही आंसर क्या आएगा आपके पास, ए आ जाएगा, हर तीन साल में उसकी ट्रांसफर की जानी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके पास, इन सिंगल हैंडेड ऑफिस, तो जो सिंगल हैंडेड कार्यालय होते हैं वहाँ पे जो एसपीएम होता है should invariably be transferred within every year, तो उसको कितने समय में अनिवार्य रूप से स्थानांतरित किया जाना चाहिए, तीन साल, पाँच साल, छः साल या फिर दो साल। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, तीन साल के भीतर उसका भी ट्रांसफर किया जाना चाहिए। The distribution of work must be strictly maintained by which of the following. निम्नलिखित में से किसके द्वारा कार्य के वितरण को सख्ती से बनाए रखना चाहिए? तो जो भी डिस्ट्रीब्यूशन की जाती है काम की वो किसके द्वारा मेंटेन की जाती है कि वो सही से मेंटेनेंस उसकी की जाए, जो जिसको काम सौंपा गया है वो अच्छे से उसको करे, ये चीज़ की जिम्मेदारी किसकी होती है? पोस्ट मास्टर और sub post master, superintendent, head of circle या फिर हेड ऑफ सब डिवीजन। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, पोस्ट मास्टर या फिर सब पोस्ट मास्टर की ये जिम्मेदारी होती है, ये ऑप्शन सही आ जाएगी।
In the case of sudden illness or in the absence of PS, the temporary arrangements may be made by postmaster or sub-postmaster to carry out the absence work. The arrangements should be noted in. आकस्मिक बीमारी की स्थिति में अथवा पीए की अनुपस्थिति में, मान लीजिए कोई भी पीए है वो अचानक से बीमार हो जाता है या फिर वो अनुपस्थित है, एब्सेंट है, तो ऐसी कंडीशन में जो भी टेम्परेरी अरेंजमेंट्स किए जाते हैं उनकी अनुपस्थिति के कार्य को करने के लिए, इनके जो उनके द्वारा काम किया जाना था उनकी अनुपस्थिति में उस कार्य को करने के लिए जो भी टेम्परेरी अरेंजमेंट्स किए जाते हैं उन अरेंजमेंट्स को कहाँ पे नोट किया जाएगा? पोस्ट मास्टर्स ऑर्डर बुक में, in the memorandum of distribution of work में, इन एरर बुक में या फिर डेली रिपोर्ट में। तो कहाँ पे उनको दर्ज किया जाता है? पोस्ट मास्टर्स ऑर्डर बुक में किया जाता है, पोस्ट मास्टर की आदेश पुस्तिका में किया जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, memorandum of distribution of work is made on which of the following form. तो कार्य के वितरण का ज्ञापन निम्नलिखित में से किस प्रपत्र में बनाया जाता है? M S eleven, M S twelve, M S eighty seven या एम एस एटीन। तो इस किसके ऊपर बनाया जाता है? सी आंसर क्या आ जाएगा? एम एस इलेवन के ऊपर बनाया जाता है। फॉर्म नंबर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार सभी क्वेश्चन जो वॉल्यूम सिक्स पार्ट वन में से पूछे जाते हैं वो फॉर्म नंबर से रिलेटेड पूछ लिए जाते हैं, तो इनको भी आपने अच्छे से याद रखना है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, which of the following is true about nominal roll. तो जो नॉमिनल रोल होता है उसके बारे में कौन सा सत्य है? Nominal roll is a record of PS work in post office on any given day. Nominal roll किसी भी दिन पोस्ट ऑफिस में पीए के काम का रिकॉर्ड होता है, ठीक है। कोई भी दिए हुए दिन के ऊपर क्या होता है, जो भी आपके पीएस वगैरह होते हैं उनके काम का एक रिकॉर्ड होता है। It is maintained on form M S twelve, इसे फॉर्म एम एस ट्वेल्व के ऊपर बनाया जाता है। The nominal roll should be written up by the post master. Important है ये, अब अलग अलग से भी क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। पहले ये भी पूछा जा सकता है कौन से फॉर्म के ऊपर बनाया जाता है, इसमें होता कौन है, ये होता क्या है, या फिर किसके द्वारा इसको बनाया जाता है। ध्यान रखना नॉमिनल रोल जो है किसके द्वारा लिखा जाता है, पोस्ट मास्टर के द्वारा लिखा जाता है। Whenever change whether either temporary or permanent is made to the duty of any member of clerical staff. और कब पोस्ट मास्टर के द्वारा इसको लिखा जाएगा, जब भी लिपिक कर्मचारियों के किसी भी सदस्य के कर्तव्य के लिए कोई भी अस्थायी या स्थायी परिवर्तन किए जाते हैं। सी आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। बिल्कुल ये सभी हैं, तीन क्वेश्चन यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। नॉमिनल रोल एक्चुअल में होता क्या है, तो ये रिकॉर्ड होता है जो भी पीएस के काम का है और किसी भी दिए हुए दिन के ऊपर ये रहता है। और यहाँ पे मेंटेन इसको एम एस ट्वेल्व के ऊपर बनाया जाता है और यहाँ पे पोस्ट मास्टर के द्वारा इसको लिखा जाता है। और कब लिखा जाता है यहाँ पे दिया हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास, the nominal roll is also maintained for postman और village postman in office where their strength is more than. उन कार्यालयों में भी डाकियों या ग्राम डाकियों के लिए नॉमिनल रोल भी रखा जाता है जहां पर उनकी संख्या कितने से अधिक हो जाती है। तो सिमिलर लाइंस के ऊपर जैसे यहाँ पे ऊपर हमने किया कि पीएस के काम का रिकॉर्ड होता है, पोस्ट मास्टर के द्वारा इसको लिखा जाता है, उसी तरह से सेम उन्हीं लाइंस में एक और नॉमिनल रोल आपका रखा जाएगा। अगर यहाँ पे किस चीज़ की बात की गई है, ऐसे कार्यालय में जहाँ पर डाकियों या ग्राम डाकियों की संख्या कितने से अधिक हो जाती है। ऑप्शन है 10, 20, 25 या फिर 50। तो सी आंसर आपके पास आ जाएगा सी, 25 से अधिक जहां पे भी आपकी स्ट्रेंथ रहेगी डाकियों और ग्राम डाकियों की, वहां पे सिमिलर लाइंस के ऊपर एक नॉमिनल रोल उनके लिए भी रखा जाता है। सी ऑप्शन से आ जाएगी। Village sorting list is prepared on which form? ग्राम छंटाई सूची किस प्रपत्र पर तैयार की जाती है? M fifty two, M S M twelve, M S twelve या फिर एम एस फिफ्टी टू। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा? एम फिफ्टी टू के ऊपर तैयार किया जाता है। तो ग्राम छंटाई सूची village sorting list M fifty two के ऊपर तैयार की जाती है। Village sorting list is prepared and supplied by which of the following? ग्राम छंटाई सूची निम्नलिखित में से किसके द्वारा तैयार की जाती है और इसकी आपूर्ति किसके द्वारा की जाएगी? आगे हम देखेंगे, आगे भी क्वेश्चन आएंगे कि आपूर्ति किसको की जाती है, लेकिन यहाँ पे पूछा गया कि इसको तैयार कौन करता है और सप्लाई किसके द्वारा इसकी की जाती है। तो post master, sub divisional inspector, divisional head या फिर पोस्ट मास्टर जनरल। तो सी आंसर क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, सब डिविजनल इंस्पेक्टर के द्वारा मंडल जो उपमंडल निरीक्षक होता है, ठीक है, यहाँ पे उपमंडल आपने कर लेना है, उपमंडल निरीक्षक के द्वारा इसको तैयार किया जाता है, उपमंडल निरीक्षक के द्वारा इसकी जो भी आपूर्ति है वो की जाती है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपके पास, the post master should examine the village sorting list once in a. Post master को कितने समय में एक बार ग्राम छंटाई सूची की जांच करनी चाहिए? मंथ में एक बार, एक साल में एक बार, छः महीने में या फिर दो साल में एक बार। तो इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा ए, एक महीने में एक बार उसको ये जो आपकी विलेज सॉर्टिंग लिस्ट होती है उसकी जांच करनी चाहिए, ए ऑप्शन से आ जाएगी। Which of the following is true about village sorting list? ग्राम छंटाई सूची के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? It is supplied to post office with which village postman are attached. इसकी आपूर्ति डाकघर को की जाती है, कौन से डाकघर को? जिसके साथ ग्राम डाकिए जुड़े होते हैं। It should hung up in the post office near the sub account assistant table. Important है, इसे उप खाता सहायक की मेज के पास डाकघर में लटकाया जाना चाहिए। तो ये होती कहाँ पे है? जो आपका सब अकाउंट असिस्टेंट होता है उसके टेबल के नज़दीक इसको लटकाया गया होता है। It shows a list of villages in beat of each village postman. तो ग्राम डाकिए जो होते हैं उनकी गश्त होती है। अब गश्त में अधिक गांव भी होते हैं तो उन गांव की एक सूची होती है of the office in alphabetical order. और कैसी होती है? अल्फाबेटिकल ऑर्डर में होती है। या वर्णमाला के क्रम में कार्यालय के प्रत्येक ग्राम डाकिया की गश्त में गाँवों की सूची को दर्शाता है। ऑल ऑफ the above. तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। ये सभी बिल्कुल सत्य है। विलेज सॉर्टिंग लिस्ट के बारे में ये सारी चीज़ें आपने बिल्कुल अच्छे से याद रखनी है।
Every day before the close of the office who must collect all the stamps and seals except which are required for the use at night and lock them up. हर दिन कार्यालय बंद होने से पहले किसे सभी मोहरों और सीलों को इकट्ठा करना चाहिए सिवाय उनके जो रात में उपयोग के लिए आवश्यक है, क्योंकि कुछ आपके ऐसे कार्यालय होते हैं जहां पर डाक रात के समय में भी आती है, तो वहां पे जो आपकी मोहरों और सीलों की आवश्यकता होती है उनको छोड़कर बाकी जितनी भी कार्यालय की मोहरें और सीलें होती हैं उनको कार्यालय बंद होने से पहले किसके द्वारा लेकर बंद कर दिया जाता है या ताला लगाकर रख दिया जाता है। पोस्ट मास्टर और sub post master, superintendent, sub divisional inspector या फिर हेड ऑफ ऑफिस। तो सी आंसर क्या आ जाएगा, पोस्ट मास्टर या सब पोस्ट मास्टर के द्वारा रखी जाती है। ठीक है, यहाँ पे डीवी हो सकता है लेकिन यहाँ पे पोस्ट मास्टर या सब पोस्ट मास्टर ज़्यादा परफेक्ट आंसर है, ऑप्शन सही हो जाएगी। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, when registration and parcel boxes have double locks then which of the following is true. जब पंजीकरण और पार्सल बॉक्स में दोहरे ताले होते हैं, मतलब दो ताले उनको लगे होते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य होगा? Key of one lock after office hours remain in personal custody of post master. एक ताले की चाबी कार्यालय समय के बाद व्यक्तिगत रूप से पोस्ट मास्टर के पास रहती है। Other key kept by assistant in charge of department. अन्य दूसरी जो चाबी होगी वो किसके पास रहेगी, विभाग के प्रभारी सहायक द्वारा रखी जाएगी। Both the both keys are retained by post master. दोनों चाबियां पोस्ट मास्टर के पास रहती हैं। तो इसका सी आंसर क्या आएगा, सी आ जाएगा बोथ दी अबव। तो यहाँ पे ध्यान रखना, पहली जो चाबी होती है कार्यालय के कामकाज के घंटों के बाद पोस्ट मास्टर की व्यक्तिगत अभिरक्षा में रहेगी और दूसरी चाबी संबंधित। अब देखो यहाँ पे अगर तो रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है तो रजिस्ट्रेशन Sorting Assistant के पास रहेगी, अगर पार्सल डिपार्टमेंट है, पार्सल बॉक्सेस हैं तो पार्सल Sorting Assistant के पास दूसरी चाबी रहेगी। तो जो भी विभाग का क्या होगा, प्रमुख होगा, उसके पास दूसरी चाबी रहती है। सी ऑप्शन सही हो जाएगी। Suggestion and complaint book is made on which form. सुझाव एवं शिकायत पुस्तिका किस रूप में तैयार की जाती है, कौन से प्रपत्र के ऊपर इसको तैयार किया जाता है? M S twelve, M S twenty eight, M S twenty three या फिर एम एस नाइन्टी फोर। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, एम एस नाइन्टी फोर के ऊपर इसको तैयार किया जाता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगी। Suggestion and complaint book is maintained by which of the following. सुझाव और शिकायत पुस्तिका निम्नलिखित में से किसके द्वारा तैयार की जाती है? हेड ऑफ, हेड ऑफिस के द्वारा, सब ऑफिस के द्वारा, ब्रांच ऑफिस या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। सुझाव और आपकी शिकायत पुस्तिका जो होती है सभी डाकघरों के द्वारा इसका रखरखाव किया जाता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगी। When did the head of office should examine the complaint and suggestion book? कार्यालय प्रमुख को कब शिकायत एवं सुझाव पुस्तिका का पुस्तिका की एग्जामिनेशन करनी चाहिए या जांच करनी चाहिए? अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में भी आपका एक और क्वेश्चन छुपा हुआ है कि आपका क्या होता है, किसके द्वारा डे के एंड में, ठीक है, या दिन की समाप्ति के बाद कंप्लेंट और सजेशन बुक जो होती है उसकी जांच की जानी चाहिए। तो हेड ऑफ ऑफिस के द्वारा की जाती है। कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाता है, अब यहाँ पे क्वेश्चन भी आपने ध्यान से देखना है, अब क्वेश्चन से संबंधित जो आंसर है वो भी आपने याद रखना है। तो क्या हो जाएगा, daily at the end of each day, प्रत्येक दिन, प्रत्येक दिन के अंत में हेड ऑफ ऑफिस के द्वारा at the end of week, at the end of month या फिर whenever he wants. तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा। पहली बात की आपकी जो सजेशन और कंप्लेंट बुक होती है हेड ऑफ ऑफिस के द्वारा इसकी जांच की जाती है और कब की जाती है, daily at end of each day, प्रत्येक दिन के अंत में की जाती है। ये ऑप्शन सही आ जाएगी। आगे चलते हैं। In the sub office which book is used at the place of post master's order book. उप कार्यालयों में पोस्ट मास्टर की आदेश पुस्तिका के स्थान पर किस पुस्तक का प्रयोग किया जाता है? Suggestion and complaint book, superintendent's order book, memorandum of distribution of work order book या फिर एरर बुक। तो इसका सी आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। आपके जो उप डाकघर होते हैं वहाँ पे आपकी पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक नहीं होती है, वहाँ पे पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक की जगह पे किसका उपयोग किया जाता है, एरर बुक का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, temporary arrangements made for distribution of work of PS and postman in case of their absence should be recorded in which of the following. तो पीए और जो डाकिए होते हैं उनकी अनुपस्थिति के मामले में जो भी उनके काम को करने के लिए अस्थायी व्यवस्था की जाती है, ठीक है, मान लीजिए कोई भी डाकिया है, कोई भी पीए है, वो अनुपस्थित है, एब्सेंट है, अब उसकी जगह पे जो भी काम करने के लिए टेम्परेरी अरेंजमेंट्स किए जाएंगे उन अरेंजमेंट्स को किस में दर्ज किया जाना चाहिए। ऊपर भी ये क्वेश्चन आया था, पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक में, सजेशन एंड कंप्लेंट बुक में, memorandum of distribution of work order book में या फिर एरर बुक में। तो कहाँ पे किए जाते हैं उनको, पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक में। पोस्ट मास्टर की जो आदेश पुस्तिका होती है उसमें वो टेम्परेरी अरेंजमेंट्स को नोट किया जाता है, ये ऑप्शन सही आ जाएगी। Which of the following should be recorded in the post master's order book? निम्नलिखित में से किसे पोस्ट मास्टर की आदेश पुस्तिका में दर्ज किया जाना चाहिए? Result of examination of locks, uniforms and stamp advances. ताले, वर्दियां और स्टैंप एडवांसेस के जो भी परीक्षण के परिणाम होते हैं, आपको पता है टेस्ट किए जाते हैं बार बार, ठीक है, चेक की जाती हैं, लोक्स वगैरह है, यूनिफॉर्म है, स्टैंप एडवांसेस है, उनकी क्या की जाती है, जांच की जाती है समय समय पर, और उनके जो भी रिजल्ट आते हैं वो orders passed by post master for regulation of his office. उसके बाद पोस्ट मास्टर के द्वारा अपने कार्यालय के रेगुलेशन के लिए जो भी आदेश जारी किए जाते हैं वो इसमें दर्ज रहते हैं। अनयूजुअल अकोरेंसेस, कोई भी असामान्य घटनाएं होती हैं या फिर all of the above. C answer क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। ये सारी चीज़ें पोस्ट मास्टर की आदेश पुस्तिका में रिकॉर्ड की जाती हैं, दर्ज की जाती हैं, डी ऑप्शन सही आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन आपके पास, outsiders are not permitted to examine which of the following. तो जो बाहरी लोग होते हैं उनको निम्नलिखित में से किसकी जांच करने की अनुमति नहीं होती है? रिकॉर्ड ऑफ पोस्ट ऑफिस, डाकघर के record, articles not addressed to them, लेख उन्हें जो संबोधित नहीं किए गए हैं, आर्टिकल्स पोस्टेड बाय देम या फिर ऑल ऑफ the above. तो इसका सी आंसर क्या आएगा, डी आ जाएगा। आप देखो यहाँ पे जो भी आउटसाइडर होते हैं वो एक तो डाकघर के रिकॉर्ड या अभिलेख की जांच नहीं कर सकते हैं। दूसरा, अब देखो एक मैंने जैसे मान लीजिए कोई लेख है उसको पोस्ट कर दिया, पोस्ट करने के बाद जब तक कि वो प्राप्तकर्ता को प्राप्त नहीं हो जाता है या फिर मुझे वापस नहीं भेज दिया जाता, मुझे वापस उसका वितरण नहीं मिल जाता, तब तक मैं उस लेख की जांच नहीं कर सकता हूं जब तक कि वो पोस्ट ऑफिस के कब्जे में है। तो और उसके बाद आपके पास आर्टिकल पोस्टेड बाय द, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने लेख पोस्ट किया तो वो खुद के द्वारा पोस्ट किए हुए लेख की भी जांच नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास। If remittance not exceeding 500 rupees in currency notes then cloth cash bag should be use. तो दो तरह के आपके कैश बैग होते हैं, एक आपका कपड़े का, दूसरा आपका चमड़े का लेदर कैश बैग होता है। तो यहाँ पे किस चीज़ की बात की गई, यदि मुद्रा नोटों में प्रेषण पाँच सौ रुपये से अधिक नहीं है तो कपड़े के कैश बैग का उपयोग किया जाना चाहिए। ट्रू या फॉल्स, तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, बिल्कुल सत्य है, ए ऑप्शन सही हो जाएगी। If amount of currency notes exceeding 500 rupees or if includes coins then leather cash bag should be used. यदि नोटों की राशि 500 रुपये से अधिक है या इसमें सिक्के शामिल हैं तो चमड़े के कैश बैग का उपयोग किया जाना चाहिए। ट्रू या फॉल्स, तो इसका सही आंसर क्या आएगा, ए आ जाएगा, बिल्कुल सत्य। अगर 500 रुपये से अधिक है आपके जो भी करेंसी नोट्स हैं या फिर उसमें सिक्के भी शामिल हैं तो आपको लेदर कैश बैग का प्रयोग करना चाहिए। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास। A cash bag should be packed, closed and sealed by the treasurer in the presence of. एक कैश बैग को कोषाध्यक्ष के द्वारा किसकी उपस्थिति में पैक, बंद और सील किया जाना चाहिए? ठीक है, जो आपका ट्रेजरर होता है वो अकेले में कैश बैग को कभी भी पैक, क्लोज या फिर सील नहीं करता है। किसकी प्रेजेंस में करता है? Sub account assistant, post master, sub post master या सुपरिटेंडेंट। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, सब अकाउंट असिस्टेंट, उप खाता सहायक की उपस्थिति में। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी। Yearly village return is made up in which of the following form. तो जो आपकी वार्षिक ग्राम विवरणी होती है निम्नलिखित में से किस फॉर्म के ऊपर उसको तैयार किया जाना चाहिए? M S twelve, M S eighty eight, M S twenty seven या एम एस ट्वेंटी एट। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, एम एस एटी एट के ऊपर इसको तैयार किया जाता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगी। आगे चलते हैं क्वेश्चन आपके पास। Yearly village return should be kept by the sub accountant during the first 14 days of. तो वार्षिक ग्राम विवरणी को उपलेखाकार द्वारा किस महीने के पहले 14 दिनों के दौरान रखा जाना चाहिए? तो फरवरी मंथ, ये तो आप भी बनाते हैं, मार्च मंथ, अक्टूबर या फिर दिसंबर मंथ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, फरवरी मंथ के पहले 14 दिनों के लिए ईयरली विलेज रिटर्न जो बनाई जाते हैं, जिसमें आप मनी ऑर्डर्स कितने आए हैं, आपको अनरजिस्टर्ड आर्टिकल है, रजिस्टर्ड आर्टिकल हैं कितने आए हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें उसमें नोट किए जाते हैं। लास्ट में 14 दिन के अंत में उसका टोटल किया जाता है, फिर उसे साइन वगैरह करके पोस्ट मास्टर के द्वारा किसको भेजा जाता है। आगे वो क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन क्या है आपके पास, after the completion of yearly village return, जब आपकी ईयरली विलेज रिटर्न वार्षिक ग्राम विवरणी जिसे कहा जाता है वो पूरी हो जाती है 14 दिन के पश्चात, इट शुड बी टोटल्ड, इसमें जो भी आपने लेख दर्ज किए हैं उनका टोटल किया जाएगा, टोटल निकाल के signed by post master, post master के द्वारा उसके ऊपर हस्ताक्षर किए जाएंगे and forwarded to which of the following, फिर उसे किसको अग्रेषित किया जाएगा, superintendent, sub divisional inspector, post master general या फिर चीफ पोस्ट मास्टर जनरल। तो किसको भेजी जाती है? सी आंसर आएगा बी, सब डिविजनल इंस्पेक्टर, उपमंडल निरीक्षक को भेजी जाती है, बी ऑप्शन सही आ जाएगी।
For the custody of government money the safe is provided with two locks, the one key of the safe kept by the postmaster and the other is kept by the. तो सरकारी धन की अभिरक्षा के लिए तिजोरी जो होती है, क्योंकि आपके तिजोरी प्रोवाइड करवाई जाती है, उसमें प्राइवेट मनी नहीं रखनी चाहिए, वो जो भी है तो कैसे उसमें रखी जाती है वो आपने एक बार थ्योरी पढ़ लेनी है। क्वेश्चन वहाँ से मोस्टली पूछा नहीं जाता, लेकिन अभी किस्मत खराब होती है तब पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, जो गवर्नमेंट मनी होती है, सरकारी धन मतलब जो पोस्ट ऑफिस के पैसे होते हैं वो तिजोरी में रखे जाते हैं, उसकी अभिरक्षा के लिए दो ताले उसमें लगे होते हैं। तिजोरी की एक चाबी पोस्ट मास्टर के पास और दूसरी चाबी किसके पास रहेगी, सुपरिटेंडेंट, सब पोस्ट मास्टर, ट्रेजरर या सब अकाउंट असिस्टेंट। तो सी आंसर क्या आएगा, सी आ जाएगा वो ट्रेजरर के पास, कोषाध्यक्ष के पास रहती है। एक किसके पास रहेगी, पोस्ट मास्टर, दूसरी चाबी ट्रेजरर के पास, खजांची के पास रहती है। Attendance register is maintained in which form, तो अटेंडेंस रजिस्टर जो होता है कौन से प्रपत्र के ऊपर इसको तैयार किया जाता है, M S twelve, M S eighty eight, S thirty seven या एस ट्वेंटी सेवन। तो इसका सी आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, इसका सी आंसर आपके पास आ जाएगा सी, एस थर्टी सेवन के ऊपर अटेंडेंस रजिस्टर को मेंटेन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, attendance register will be maintained by which of the following, उपस्थिति रजिस्टर निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाकर रखा जाता है, बाई एवरी पोस्ट ऑफिस, प्रत्येक डाकघर के द्वारा, बाई सब post office, by every post office having more than one clerk या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सी आंसर क्या आएगा, सी आ जाएगा, एक से अधिक लिपिक वाले प्रत्येक डाकघर द्वारा अटेंडेंस रजिस्टर का रखरखाव किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, the village sorting list once in a month should be examined by, तो माह में एक बार ग्राम छंटाई सूची की जांच अवश्य किसके द्वारा की जानी चाहिए। ऊपर भी यह क्वेश्चन हमने किया था, sub divisional inspector, superintendent, sub account assistant या पोस्ट मास्टर। तो वहाँ पे क्वेश्चन हमने क्या किया था, मैंने बोला था क्वेश्चन के अंदर और क्वेश्चन बनते हैं, तो वहाँ पे हमने किया था कि जो आपकी विलेज सॉर्टिंग लिस्ट होती है सब अकाउंट असिस्टेंट के द्वारा उसको कब चेक किया जाना चाहिए, तो कितने समय में एक बार अवश्य चेक किया जाना चाहिए। वहाँ पर हमने क्या किया था, मंथ में एक बार अवश्य चेक किया जाना चाहिए, किसके द्वारा, सब अकाउंट असिस्टेंट के द्वारा। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी। और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, any information received by the officer of the department officially should not be made public but this restriction not applicable to, विभाग के अधिकारी द्वारा यानी कि डीओपी के किसी भी अधिकारी के द्वारा जो भी आधिकारिक तौर पर ऑफिशियली उसको कोई भी इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है उसको सार्वजनिक नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है, उसको जनता को नहीं बताना चाहिए। लेकिन यह प्रतिबंध कहाँ पे लागू नहीं होता है, competent court of law, district magistrate, commissioner of police या फिर ऑल ऑफ द आंसर क्या आएगा, डी आ जाएगा। और ये सारे पूछेंगे तो उनको बता देनी है, बाकी आपने जनता को नहीं बतानी है। तो वॉल्यूम 6 पार्ट 1 में आज पहली वीडियो थी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। आज की वीडियो में बस हम इतना ही करेंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लगे जरूर कमेंट सेक्शन में आप उस चीज़ के बारे में बताएं। रेगुलर क्लासेस के लिए हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं स्क्रीन पे दिए नंबर पर मैसेज कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।